नमस्कार, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के व्यवसाय draftsman civil के फर्स्ट ईयर के टॉपिक brick के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। मेरा नाम है मुबशिर अली सिद्दीकी, अनुदेशक draftsman civil, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान ऊंचाहार रायबरेली से। आज के इस प्रशिक्षण में हम जानेंगे कि brick क्या होता है और brick के उसका स्टैंडर्ड साइज़ और वज़न कितना होता है, brick के अंदर कौन-कौन से कंपोजिशन होते हैं, इंग्रेडिएंट होते हैं और अच्छे brick की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, brick को किस प्रकार से बनाया जाता है और brick के ऊपर कौन-कौन से टेस्ट होते हैं और किस-किस आकार के brick मार्केट में आते हैं, उसके बारे में आज हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले brick से, या ईंट जिसे कहते हैं। देखिए, ईंट एक प्रकार का बिल्डिंग मटेरियल है जो कि विभिन्न निर्माण कार्य में आता है, चाहे वो फाउंडेशन हो, चाहे हमारी पार्टीशन वॉल हो, चाहे हमारे brick के कॉलम हो। तो ईंट एक प्रकार की इमारती इकाई होती है जो कि कठोर तथा टिकाऊ पदार्थों द्वारा बनी होती है। चिनाई के कार्य में उपयोग होने वाली ईंट मिट्टी का एक खंड होती है जिसे सामान्य सामान्यतः विभिन्न प्रकार के गारे का उपयोग कर चिना जाता है। ईंट का प्रयोग विभिन्न प्रकार के गारों से किया जाता है जिसे मसाला कहते हैं। सीमेंट तथा मोरंग हो चाहे बालू हो, उसका मिश्रण करके जो मसाला बनाया जाता है उसके द्वारा ईंट की चिनाई की जाती है। तो बीट ईंट आपका क्या है, एक प्रकार का बिल्डिंग मटेरियल है। अब जानते हैं कि ईंट का स्टैंडर्ड साइज़ और वज़न क्या होता है। देखिए, ईंट का स्टैंडर्ड साइज़ होता है 19 सेंटीमीटर गुणा 9 सेंटीमीटर गुणा 9 सेंटीमीटर। 19 सेंटीमीटर लंबा, 9 सेंटीमीटर आपका चौड़ा और 9 सेंटीमीटर ऊंचा, ये होता है उसका मानक साइज़। अब एक साइज़ होता है नॉमिनल साइज़। ये क्या होता है? ये होता है 20 centimetre by 10 centimetre by 10 centimetre. गारे के साथ, मसाले के साथ जब ईंट का साइज़ लिया जाता है तो वो साइज़ कौन सा कहलाता है? Nominal size. इस तरीके के सवाल आपके एनसीवीटी एग्ज़ाम या एससीवीटी एग्ज़ाम में आ सकते हैं। तो नॉमिनल साइज़ हो गया 20 बाई 10 बाई 10, इकाई क्या है? सेंटीमीटर। इसी प्रकार से ट्रेडिशनल साइज़ होता है जो जगह जगह के हिसाब से बदलता रहता है। यूपी में ज़्यादातर ये ये वाला साइज़ इस्तेमाल होता है। ये है आपका 23 सेंटीमीटर बाई ग्यारह दशमलव चार सेंटीमीटर बाई सात दशमलव आठ सेंटीमीटर। ये है आपका ट्रेडिशनल साइज़। तो ये कुछ सवाल इससे बन सकते हैं। अब बात आती है वज़न की, एक स्टैंडर्ड वेट कितना होता है brick का। तो brick का स्टैंडर्ड वेट होता है तीन से साढ़े तीन के जी के बीच। ये थे हमारे ईंट के साइज़ व वज़न। अब ईंट के वर्गीकरण के ऊपर आते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ brick. तो फील्ड में फिजिकल और मैकेनिकल गुणों के आधार पर ईंट को निम्नलिखित भागों में बांटा गया है। एक तो होता हमारा प्रथम श्रेणी का brick, जिसे फर्स्ट क्लास brick कहते हैं। एक होता हमारा द्वितीय श्रेणी का brick, जिसे सेकंड क्लास brick कहते हैं। एक होता है हमारा तृतीय श्रेणी की brick, जिसे थर्ड क्लास brick भी कहते हैं। एक होती है हमारी चतुर्थ श्रेणी यानी फोर्थ क्लास brick. इसके बारे में डिटेल्स हम जानेंगे कि फर्स्ट क्लास brick क्या होती है, सेकंड और थर्ड और फोर्थ।
देखिए, फर्स्ट क्लास brick की निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। जैसा हमारा नाम है फर्स्ट क्लास, तो उसका स्टैंडर्ड शेप होगा। ये टेबल मोल्डेड होता है। कौन सा मोल्डेड होता है? Table moulded. Brick को जब पकाया जाता है, बनाया जाता है, तो उसमें उसको मोल्ड करने की, सांचे में भरने की एक विधि होती है, या तो ज़मीन पे या फिर टेबल पे। तो ये किस पे होता है? टेबल मोल्डेड पे। इसके बारे में मैन्युफैक्चरिंग ऑफ brick में हम विशेष रूप से चर्चा करेंगे। और यह किल में पकाई गई होती है, किल यानी भट्टी में पकाई गई होती है। इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ यानी इसकी सामर्थ्य कितनी होती है? 10 न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर। यानी एक मिलीमीटर स्क्वायर का एरिया है अगर brick का, तो वो कितना वजन सह करता है, सह कर, सह कर सकता है? 10 न्यूटन। इसी प्रकार से वाटर अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी यानी वो कितना पानी सोख सकता है। अगर फर्स्ट क्लास का brick है वो कितना पानी सोख सकता है? उसके सूखे वजन का 20% से अधिक नहीं सोखना चाहिए। यदि उसको पानी में डुबो के निकाला जाए, उसका वज़न लिया जाए, तो वो उसका वज़न कितना प्रतिशत आना चाहिए? उसके सूखे वज़न का 20%। इसी प्रकार से सेकंड क्लास brick के बारे में जानेंगे। वो टेबल मोल्डेड थी फर्स्ट क्लास, ये कौन सी होती है? ग्राउंड मोल्डेड, लेकिन भट्टी में पकी होती है। इसके शेप रफ व इरेगुलर होते हैं क्योंकि ग्राउंड मोल्डेड होती है। और सामान्यतः ये brick कहाँ इस्तेमाल होगी? जब प्लास्टर का भी यूज़ होना होगा तो इस तरह की brick का इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी वाटर एब्जॉर्प्शन कितनी होती है? 22%। और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है 7.0 न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर। अब बात करते हैं थर्ड क्लास brick की। इसकी निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। ये भी ग्राउंड मोल्डेड होती है तथा क्लैंप में बनी होती है। क्लैंप मतलब ज़मीन पे रख के क्लैंप पे इसको पकाया जाता है। इसकी विधि के बारे में भी हम आगे विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। और ये ज़्यादा हार्ड नहीं होती हैं और इनकी सरफेस रफ होती है, कोने इरेगुलर होते हैं। इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे? टेम्परेरी या अनइम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी जो होती है वो 25% होती है। अब बात करते हैं फोर्थ क्लास brick की। फोर्थ क्लास brick है तो इसका इस्तेमाल परमानेंट स्ट्रक्चर में नहीं होगा, ना ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की ये brick होगी। तो ये डार्क कलर की और इरेगुलर शेप की ज़्यादा जली हुई brick होती है। इसका प्रयोग कहाँ करेंगे? आपने देखा होगा कई जगह पे नींव में, सड़क पे तो ईंट की भी गिट्टी नुमा परत बिछाई जाती है या फ्लोर पे, यानी उसे एग्रीगेट के तौर पे जहाँ गिट्टी का प्रयोग होता है वहाँ पे ईंट की छोटे-छोटे टुकड़े गिट्टी बना करके प्रयोग किए जाते हैं। तो इसका प्रयोग ज़्यादातर ऐसी जगहों पे होता है।
अब ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड यानी BIS के अनुसार कंप्रेसिव स्ट्रेंथ उसकी सामर्थ्य के हिसाब से brick को वर्गीकृत किया गया है। ये कोड कौन सा है हमारा? I S one zero double seven nineteen ninety two. इसके हिसाब से यदि 35 न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर की अगर सामर्थ्य है तो ये कौन से नंबर की brick है? 35 नंबर। इसी प्रकार से 30, 25, 20, ये क्या डिनोट कर रहे हैं? नंबर डिनोट कर रहे हैं। और इनकी सामर्थ्य कितनी होगी? 30 नंबर की है तो 30 न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर, 25 है तो 25 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर, 20 है तो 20 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर। अगर इसी को केजीएफ में कर देंगे तो साढ़े तीन सौ, तीन सौ, ढाई सौ, दो सौ, इसी प्रकार से सभी केजीएफ प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर में इसको वर्गीकृत किया गया है उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के आधार पर। I S three one zero two nineteen sixty five ने भौतिक गुणों के आधार पर brick को निम्नलिखित तरीकों से वर्गीकृत किया है। इसको वर्गीकृत इस प्रकार से किया गया है, ये एच वन टाइप की brick है, इसमें उसकी सामर्थ्य कितनी है? 44 न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर, और इसकी वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी कितनी है? 24 घंटे में 5%। एफ्लोरेंसेस, एफ्लोरेंसेस एक साल्ट की परत होती है जिसके बारे में अभी हम चर्चा करेंगे, वो इसमें नील होता है। और इसमें टॉलरेंस यानी उसकी डायमेंशन में प्लस माइनस कितना बढ़ाव या घटाव हो सकता है, वो कितना होता है? प्लस माइनस थ्री। और इस प्रकार की जो हमारी brick होती है उसको रेक्टेंगुलर शेप होता है, उसके एजेस एकदम शार्प होते हैं और उससे आपस में जब टकराएंगे तो एक रिंगिंग बेल की आवाज़ सुनाई पड़ती है। इसी प्रकार से एच टू है, एच टू की भी स्ट्रेंथ सेम है, वाटर एब्जॉर्प्शन सेम है, एफ्लोरेंसेस नील है, लेकिन डायमेंशन में प्लस माइनस एट का फ़र्क है। और इसमें स्लाइड डिस्टॉर्शन होता है, यानी कुछ थोड़ी बहुत त्रुटि हो सकती है एच वन के मुकाबले। इसी प्रकार से एफ वन टाइप की brick होती है, ये आपकी इसकी सामर्थ्य होती है 17.5 न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर और वाटर एब्जॉर्प्शन इसका कितना होगा? 12%। एफ्लोरेंसेस इसमें लगभग थोड़ा सा होता है, वेरी स्लाइट, और डायमेंशन में कितना प्लस माइनस हो सकता है? 3। और सारी क्वालिटी कैसी होती है? जैसी हमारी एच वन टाइप की brick होती है। इसी प्रकार से एफ टू brick होती है, उसका भी सेम स्ट्रेंथ है, परसेंटेज सेम है, एफ्लोरेंसेस थोड़ा ज़्यादा होगा और डायमेंशन में प्लस माइनस एट होता है, यानी प्लस माइनस एट परसेंट आपका कम ज़्यादा हो सकता है। और सारी क्वालिटी कैसी होगी? हमारी एच टू टाइप की brick के हिसाब से।
इसी प्रकार से M1 है, M2 है, M1 में सात है इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ और M2 में 3.5 और वाटर एब्जॉर्प्शन दोनों का 20, एफ्लोरेंसेस इसमें थोड़ा सा, इसमें ज़्यादा और इसमें प्लस माइनस थ्री और इसमें प्लस माइनस एट परसेंट। इसी प्रकार से L1 type की brick होती है। L1 का आपका सामर्थ्य है 3.5, परसेंटेज है वाटर एब्जॉर्प्शन 25 और एफ्लोरेंसेस होता है वेरी स्लाइट, बहुत कम, और डायमेंशन में कितना प्लस माइनस हो सकता है, प्लस माइनस थ्री, और रेक्टेंगुलर शेप होंगे, कॉर्नर ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे और जब आपस में लड़ाएंगे तो रिंगिंग बेल सुनाई दे भी सकती नहीं भी। इसी प्रकार से L2 type की होती है, इसकी साढ़े तीन स्ट्रेंथ हो गई, वाटर एब्जॉर्प्शन पच्चीस प्रतिशत, एफ्लोरेंसेस होंगे स्लाइट और प्लस माइनस एट का डायमेंशन में चेंजेस हो सकते हैं। ये थे हमारे brick के क्लासिफिकेशन। अब जानेंगे कि brick के क्या-क्या कंपोजिशन होते हैं, उसके अंदर कौन-कौन से इंग्रेडिएंट होते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा silica, alumina, lime, iron oxide और मैग्नीशिया। इसे याद करने का सबसे अच्छा तरीका है आप अनारकली के सलीम को याद कर लीजिए। S A L I M, S से हो जाएगा सिलिका, ए से एलुमिना, एल से लाइम, आई से आयरन ऑक्साइड, एम से मैग्नीशिया। अब इसके परसेंटेज को ध्यान देना होगा कि सिलिका की सबसे ज़्यादा मात्रा होती है पचास से साठ प्रतिशत के बीच, एल्यूमिना होता है हमारा बीस से तीस, लाइम पाँच से कम और आयरन ऑक्साइड पाँच से छः और मैग्नीशिया एक प्रतिशत से कम। अब इसके बारे में जानेंगे कि आखिर सिलिका क्या किस लिए डाला जाता है, एल्यूमिना किस लिए डाला जाता है, लाइम किस लिए डाला जाता है। तो शुरुआत करते हैं सिलिका से। सिलिका का क्या रोल होता है brick में? परसेंटेज जैसा पचास से साठ प्रतिशत के बीच है। क्या करता है? brick को, ईंट को श्रिंकेज, क्रैकिंग तथा वार्पिंग से बचाता है। जब ईंट पकती है तो उसको श्रिंक होने से, सिकुड़ने से, टूटने से और मरोड़ पैदा होने से बचाता है। अगर इसे अधिक मात्रा में डाल दिया जाएगा तो brick को ब्रिटल बना देता है। अब बात करते हैं एलुमिना की। एलुमिना का परसेंटेज जैसे आप जानते ही हैं बीस से तीस प्रतिशत अभी जाना हमने। इसका क्या फंक्शन होता है? पानी को सोखता है तथा मिट्टी को प्लास्टिसिटी प्रदान करता है, यानी मिट्टी को किसी भी आकार में ढलने की क्षमता प्रदान करता है। अगर इसे एक्सेस में डाल दिया जाएगा तो सूखने तथा बर्निंग के दौरान सिकुड़ने या मरोड़ पैदा होने का डर रहता है।
लाइम, लाइम का परसेंटेज पाँच प्रतिशत से कम होता है। इसका क्या फंक्शन होता है? कणों को आपस में बांधे रखता है और मृदा को, सैंड को फ्यूज करता है, उसे गलाता है। अगर इसे भी अधिक मात्रा में डाल दिया जाएगा तो क्या होगा? brick को गला देगा, जिससे उसका आकार बिगड़ जाएगा। ऑक्साइड ऑफ आयरन अगला हमारा इंग्रेडिएंट, ये कितना है? पाँच से छः प्रतिशत। इसका क्या कार्य है? यह लाल रंग प्रदान करता है और लाइम की सहायता करता है सैंड को फ्यूज करने में, कणों को बांधे रखता है। और अगर इसे भी अगर अधिक मात्रा में डाल देंगे तो ये ब्लू रंग दे देता है brick को। अब आता है मैग्नीशिया। मैग्नीशिया एक प्रतिशत से कम होता है। ये श्रिंकेज कम करता है और येलो टिंट कलर प्रदान करता है। अगर इसे भी ज़्यादा मात्रा में डाल देंगे तो brick के क्षय होने का भय रहता है। अब बात करते हैं अच्छे brick की विशेषताओं के बारे में कि एक अच्छे brick की क्या क्या विशेषताएं होती हैं। तो देखिए, brick की एजेस शार्प होनी चाहिए, यानी उसके जितने भी एजेस हैं वो एकदम शार्प हों। एक तो ये विशेषता हो गई। और यदि एक मीटर की ऊंचाई से brick को ड्रॉप किया जाए, गिराया जाए, तो वो टूटना नहीं चाहिए। एक मीटर की ऊंचाई से गिराने पर या टूटना नहीं चाहिए। थर्मल कंडक्टिविटी कम होनी चाहिए, यानी ऊष्मा का आदान प्रदान कम होना चाहिए। ध्वनि रोधक होना चाहिए, यानी हम इसकी चिनाई की ईंट बना रहे हैं तो उससे आर पार ध्वनि नहीं जानी चाहिए। होमोजीनियस स्ट्रक्चर होना चाहिए, यानी जब इसको तोड़ा जाए तो उसके अंदर का स्ट्रक्चर एकदम होमोजीनियस हो, उसके अंदर कोई भी छिद्र ना हो। ये हो गया हमारा होमोजीनियस स्ट्रक्चर होना चाहिए। 24 घंटे पानी में डुबोने के बाद इसके ऊपर साल्ट की परत नहीं जमनी चाहिए, जिसे एफ्लोरेंसेस कहते हैं, वो नहीं जमनी चाहिए। तो ये अच्छे brick की विशेषताएं होती हैं। अब बात करते हैं कि ईंट का उत्पादन या ईंट को किस प्रकार से बनाया जाता है। तो इसमें निम्नलिखित क्रियाएं होती हैं। सबसे पहले मिट्टी को तैयार किया जाता है, उसके बाद मिट्टी की ढलाई होती है, फिर उसे सुखाया जाता है, फिर उसे पकाया जाता है। ये स्टेप हैं ईंट को बनाने के। तो पहला स्टेप है हमारा मिट्टी को तैयार करना। तो मिट्टी को तैयार करने में कुछ स्टेप आते हैं, इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहला स्टेप है हमारा अनसॉइलिंग। क्या है? अनसॉइलिंग। इसमें क्या करते हैं, जिस भी साइड की हमें मिट्टी लेनी हो तो सबसे पहले ऊपरी परत 20 सेंटीमीटर लगभग मोटी, उसे हटा दिया जाता है। लगभग 20 सेंटीमीटर सेंटीमीटर परत को हटा दिया जाता है, क्योंकि उसमें इम्प्योरिटीज़ रहती हैं, अशुद्धियाँ रहती हैं, वो हट जाती हैं। उसके बाद अब मिट्टी खोदी जाती है, यानी डिगिंग।
जो हमारी काम की क्ले है, मिट्टी है, उसे खोदा जाएगा। फिर उसे साफ़ किया जाएगा। हो सकता है उसमें भी पत्थर हों, जड़ें हों पेड़ पौधों की, तो उसे साफ़ किया गया। फिर वेदरिंग, इसके बाद जो मिट्टी बची उसे एक दो सीज़न के लिए, कुछ महीनों के लिए छोड़ दिया जाता है ताकि मिट्टी लूज़ हो जाए। उसके बाद ब्लेंडिंग, यानी और इंग्रेडिएंट जो थे brick के उसको मिलाए गए उसमें और उसे आपस में मिलाया गया। फिर आता है टेम्परिंग, पानी मिलाकर इसमें जैसे आटे को गूंधा जाता है उसी प्रकार से इस मिट्टी को फिर गूंधा जाता है। तो ये कहलाती है हमारी क्रिया टेम्परिंग। अब बात आती है ढलाई की, किस प्रकार से मिट्टी को ढाला जाता है। तो उसके दो तरीके होते हैं, एक होता है हमारा हैंड मोल्डिंग और एक होता है मशीन मोल्डिंग। हैंड मोल्डिंग में दो तरीके से की जाती है मोल्डिंग, एक होती है ग्राउंड मोल्डेड, एक होती है टेबल मोल्डेड। ग्राउंड मोल्डेड में क्या करते हैं कि एक समतल सतह लेते हैं, उसके ऊपर बालू का छिड़काव कर देते हैं, फिर उसके ऊपर जो सांचे होते हैं उनको रखा जाता है। अब उन सांचों के अंदर जो हमारा मटेरियल तैयार है उसे भरा जाता है। उसे भरने के लिए दो तरीके के होते हैं। देखिए, हो सकता है कि जब सांचे में मटेरियल भरा जाए तो चिपकने का डर रहता है, तो उस डर को ख़त्म करने के लिए सांचे को या तो बार बार पानी में डुबोया जाता है या फिर उसके ऊपर बालू की परत लगाई जाती है, बालू छिड़की जाती है। यदि सांचों को पानी से डुबोया या भिगोया जाता हो जिससे उसके अंदर का मटेरियल उसमें चिपके ना वो, तो इस प्रकार के जो brick बनती है वो कौन सी brick कहलाती हैं? स्लोप मोल्डेड brick कहलाती हैं। और यदि बालू की सहायता से उसमें सांचे भरा जाता है, जैसे बालू लगा दी, फिर बालू लगाने के बाद उस सांचे में भर दिया हमारा मटेरियल, अब उसे पकाएंगे तो वो चिपकेगा नहीं सांचे में मटेरियल। तो जब बालू को इस्तेमाल करेंगे तो जो brick बनेगी वो कौन सी कहलाएगी? सैंड मोल्डेड brick, यानी कि उसमें सैंड लगाई गई और उसे मोल्ड किया गया। अब आती है टेबल मोल्डेड। टेबल मोल्डेड में क्या होता है, जो ग्राउंड पे हमने मोल्ड किया था, अब एक टेबल हो गई, टेबल के ऊपर अगर इसी क्रिया को हम किएंगे तो वो हो जाएगी हमारी table moulded brick. Table moulded ज़्यादा अच्छी brick होती है क्योंकि उसमें एक समतल सतह प्रदान होती है, इसकी एजेस ज़्यादा अच्छी आती हैं। अब आती बात मशीन मोल्डिंग की। मशीन मोल्डिंग में भी दो तरीके होते हैं मोल्डिंग के, एक होता है प्लास्टिक क्ले मशीन, एक होता है dry clay machine. Plastic clay machine कौन सी होती है? इसमें एक निश्चित अनुपात में मटेरियल को मिलाया गया, फिर इसे मशीन की सहायता से स्टैंडर्ड शेप वायर की सहायता से कट होके निकल के आ जाते हैं। इसे वायर कट brick भी कहा जाता है, इसकी सहायता से जो बनती हैं। तो इसमें प्लास्टिक क्ले मशीन में इस तरीके से प्रोसेस होती है। ड्राई क्ले मशीन में क्या होगा, सूखा मटेरियल डाला जाएगा, सूखा मटेरियल डाला जाएगा, उसे कंप्रेस करके हल्की सी मात्रा पानी की मिलाई जाती है, फिर उसे कंप्रेस करके brick के आकार में काटा जाता है। तो इस तरीके की जो brick बनेंगी वो कौन सी कहलाएंगी, ड्राई क्ले मशीन के द्वारा बनी brick कहलाएंगी। तो ये होते हैं ढलाई के प्रकार।
अब brick को सुखाया जाता है। तो सुखाने में निम्नलिखित सावधानियाँ बरतनी चाहिए। सबसे पहले तो ईंटों को सीधे तेज़ धूप में नहीं सुखाना चाहिए, यानी डायरेक्ट सनलाइट में नहीं सुखाना चाहिए। सुखाने की क्रिया धीमी व समरूप होनी चाहिए। ईंट या ढेर इस प्रकार से व्यवस्थित होने चाहिए ताकि धूप व हवा अच्छी तरीके से लग सके। और विशेष सुखाने वाले यार्ड बनाए जाने चाहिए, जिससे कभी-कभी पानी बरसता है तो उससे वो brick बचे रह सके। अगला स्टेप है हमारा पकाना। मिट्टी तैयार हो गई, उसे ढाल दिया गया, अब पकाने की बारी आती है तो ईंट को लगभग साढ़े सात सौ से हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तक पकाया जाता है। इसको पकाने की दो विधि होती है, एक होती है क्लैम्प बर्निंग, एक होती है किल बर्निंग, जिसके बारे में शुरू शुरू में आपको बताया था वर्गीकरण में। क्लैम्प बर्निंग किस तरीके से की जाती है, इसमें देखिए ये हमारा चित्र है। इसमें एक समतल सतह ली जाती है, इसमें ये फ्यूल लगा दिया गया, इसके ऊपर कच्ची brick बिछा दी जाती है। फिर दूसरी लेयर पे फिर फ्यूल की एक परत बिछाई जाती है, फिर एक परत लगा दी जाती है रॉ brick की। इसी प्रकार से दो तीन परतें आपकी बनाई जाती हैं। फिर इसमें आग लगाई जाती है और इसे पकाया जाता है। इस प्रकार से जो brick बनती है वो सबसे ऊपर की सतह वाली कम पक जाती हैं और सबसे नीचे की सतह वाली ज़्यादा पक जाती हैं। और इसको पकाने पे कोई कंट्रोल नहीं रहता है, यानी जो हमारी आग लग रही है इसमें उस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं रहता है। तो क्लैम्प बर्निंग की brick ज़्यादा अच्छी नहीं होती हैं। तो इस तरीके से आपका जैसे डायग्राम देखें, इस तरीके से इसे पकाया जाता है। अगली विधि जो है हमारी वो है किल्न बर्निंग की। इसमें क्या करते हैं, इसमें एक पूरी चिमनी होती है, ये परमानेंट स्ट्रक्चर होता है। इसमें एक ही साथ पकाया जाता है, कूल किया जाता है और निकाला जाता है brick को। तो इसमें चट्टानें लगा दी जाती हैं brick की और इसे यहाँ देख रहे हैं फायरिंग जोन है, फायर कर दिया गया और यहाँ प्री हीटिंग जोन है। तो इस तरीके से यहाँ प्री हीट हो रही है और brick पक रही है और साथ ही साथ कूलिंग एरिया में भी है और यहाँ से brick को वापस निकाल लिया जाता है। किल्न बर्निंग में कई तरह की किल्न यूज़ होती हैं, हाफमैन होती है, बुल ट्रेंच टाइप की brick होती हैं, जो आपके एग्ज़ाम में आ सकते हैं कि किल्न के बर्निंग के कुछ एग्जाम्पल के नाम बताइए। अब बात करते हैं कि क्लैम्प बर्निंग और किल्न बर्निंग में अंतर क्या-क्या है। देखिए, क्लैम्प बर्निंग जो होती है उसकी कैपेसिटी बीस हज़ार से लगभग एक लाख होती है, यानी एक बार में इतने आपकी ईंट पका सकते हैं। और किल्न बर्निंग में ये एवरेज होता है पच्चीस हज़ार।
अब कास्ट ऑफ फ्यूल की बात करें, उसमें जो ईंधन लग रहा है उसके कॉस्ट के बारे में बात करें तो इसमें आपका गोबर वगैरह का इस्तेमाल होता है तो ये सस्ता होता है, और किल बर्निंग में कोल डस्ट का इस्तेमाल होता है इसलिए महंगा होता है। इनिशियल कॉस्ट इसकी लो होती है क्योंकि कोई भी परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं होता, और किल बर्निंग में परमानेंट स्ट्रक्चर होता है तो इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा होती है। क्वालिटी ऑफ brick इसकी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, सात प्रतिशत के लगभग होती है, और किल बर्निंग की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होती है, यानी नब्बे प्रतिशत brick जितने भी निकलते हैं वो अच्छी क्वालिटी के निकलते हैं। और फायर के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं रहता इसमें क्लैम्प बर्निंग में, और किल बर्निंग में पूरा कंट्रोल रहता है। स्किल सुपरविज़न, यानी कि कोई अच्छे ज़्यादा कारीगर की आवश्यकता नहीं होती क्लैम्प बर्निंग में, जबकि किल बर्निंग में एक अच्छे सुपरविज़न की आवश्यकता होती है। स्ट्रक्चर जो होता है आपका वो क्लैम्प बर्निंग का टेम्परेरी होता है और किल का परमानेंट रहता है। सूटेबिलिटी स्मॉल स्केल के लिए क्लैम्प बर्निंग फ़ायदेमंद है, जबकि बड़े स्केल के लिए आपकी किल बर्निंग ज़्यादा बेहतर है। बर्निंग का जो टाइम है वो क्लैम्प बर्निंग में दो से छः महीना होता है, जबकि किल बर्निंग में ये चौबीस घंटा होता है या फिर बारह दिन सुखाने के लिए होता है, ठंडा करने के लिए। तो ये थे हमारे अंतर। अब जानेंगे ईंट के परीक्षण के बारे में। तो कभी-कभी होता है कि साइड पे ईंट आ रही है तो किस प्रकार से उसे किया जा रहा है उसका टेस्ट। तो सबसे पहला आता है हमारा एब्जॉर्प्शन। इसमें क्या करते हैं, वाटर एब्जॉर्प्शन, इसका टेस्ट किस प्रकार किया जाता है। सूखा ईंट का वज़न किया, फिर उसके बाद पानी में उसे डुबो दिया लगभग सोलह घंटों के लिए, फिर उसका वज़न किया गया। अब दोनों वज़न का जो अंतर होगा उसे ड्राई वेट के परसेंटेज के हिसाब से निकालेंगे। तो प्रथम क्लास की brick के लिए बीस प्रतिशत, सेकंड क्लास की brick के लिए बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत और थर्ड क्लास की brick के लिए पच्चीस प्रतिशत होना चाहिए। क्रशिंग स्ट्रेंथ ये यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन द्वारा की जाती है। इसमें brick को यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन में रखते हैं, उसके ऊपर लोड अप्लाई करते हैं, भार अप्लाई करते हैं। जिस भार पे वो टूटता है वो उसकी सामर्थ्य कहलाती है। तो फर्स्ट क्लास brick की कितनी होनी चाहिए, दस न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर, और सेकंड क्लास brick की साढ़े सात न्यूटन प्रति मिलीमीटर स्क्वायर। हार्डनेस की बात करते हैं। हार्डनेस किस प्रकार से चेक की जाएगी साइड पे। आपका कोई brick आया, आप उसके ऊपर नाखून से निशान मारेंगे, अगर वो निशान उसको वापस हटाएंगे हट जाता है तो यानी आपका brick जो है सफिशिएंट हार्ड है। तो ये इस तरीके से हार्डनेस का टेस्ट होता है। अब बात करते हैं एफ्लोरेंसेस की, जिसके बारे में पहले अभी काफ़ी देर से चर्चा हुई कि एफ्लोरेंसेस क्या होता है। तो ये साल्ट की एक परत होती है। किस प्रकार से इसे टेस्ट किया जाता है, brick को पानी में चौबीस घंटे के लिए डुबो दिया जाता है, फिर उसे निकाल के छाँव में सुखाया जाता है। सुखाने पर यदि उसके ऊपर साल्ट की सफ़ेद सफ़ेद परत आती है तो उसे मापा जाता है कि कितने एरिया पे आ रही है। यानी 10 प्रतिशत सतह को कवर कर रही है तो बहुत ही कम है हमारा एफ्लोरेंसेस, 50 प्रतिशत को कर रही है तो मॉडरेट है, और 50 प्रतिशत से अधिक अगर उसका एरिया कवर कर रही है, सतह को कवर कर रही है, तो काफ़ी सीरियस एफ्लोरेंसेस है, जिसका इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए। शेप साइज़ की बात करते हैं तो इसका परीक्षण कैसे किया जाता है। 20 ईंटों को लिया जाता है, फिर उसे लंबाई के सापेक्ष, चौड़ाई के सापेक्ष और ऊंचाई के सापेक्ष रख के उसकी माप ली जाती है। तो ये माप इस लिमिट के अंदर ही होनी चाहिए, यानी लंबाई तीन सौ अड़सठ सेंटीमीटर से तीन सौ बानवे, चौड़ाई एक सौ चौहत्तर से एक सौ छियासी और ऊंचाई एक सौ चौहत्तर से एक सौ छियासी सेंटीमीटर के बीच ही होनी चाहिए। साउंडनेस की बात करते हैं, कैसे टेस्ट करेंगे। दो ईंट आपस में लेंगे, आपस में टकराएंगे तो उसमें रिंगिंग बेल की आवाज़ सुनाई पड़ेगी। इस प्रकार से साउंडनेस टेस्ट किया जाता है। अब बात करते हैं ईंट के प्रकार की, कितने प्रकार के ईंट आते हैं। तो एक होता है हमारा बुल नोज brick, जिसका आकार ये है, एक कॉर्नर पे ये राउंडेड रहता है। ऐसी brick का इस्तेमाल कहाँ होगा? जहाँ आपके टर्न ले रही होगी दीवार, ऐसी जगह पे brick का इस्तेमाल होगा। काउ नोज brick में दोनों साइड राउंड रहता है, तो जहाँ दीवार ख़त्म हो रही है वहाँ पे इस तरह के brick का इस्तेमाल होता है। एक आती है कोपिंग brick. कोपिंग brick होती है या आपकी देखा होगा दीवारों पे पैरापेट, जो छतों के ऊपर दीवार उठाई जाती है, पैरापेट वॉल, उसके ऊपर किया जाता है। ये सर्कुलर शेप में भी हो सकती है, ट्रायंगुलर शेप में भी हो सकती है। एक होती है हॉलो brick. हॉलो brick में होल होते हैं, इसका इस्तेमाल ऐसी जगह किया जाता है जहाँ पे दीवारों में साउंड प्रूफ बनाना हो, वाटर प्रूफ बनाना हो, इस तरह की दीवारों के लिए, ध्वनिरोधक दीवारों बनाने के लिए इस प्रकार की हॉलो brick का इस्तेमाल किया जाता है। एक होती है हमारी पेविंग brick, यानी आपने देखा होगा सड़कों के ऊपर लगाई जाती है, ये होगी हमारी पेविंग brick. और परफोरेटेड brick, जिसमें छोटे छोटे छिद्र रहते हैं, ये कहलाती है हमारी परफोरेटेड brick. और एक होती है हमारी चैनल brick, नाली वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसमें चैनल बना रहता है, नाली नुमा होती है, तो ये होती है हमारी चैनल brick. तो आज के प्रशिक्षण में हमने जाना कि brick क्या होता है, brick का स्टैंडर्ड साइज और वेट क्या होता है, उसके कौन-कौन से कंपोजिशन होते हैं, सलीम के बारे में हमने जाना, और अच्छे brick की क्या-क्या खासियत होती है, क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, और किस प्रकार से brick को मैन्युफैक्चर किया जाता है। उसमें कई सारे स्टेप थे, आपने देखा, मिट्टी को तैयार किया, फिर ढाला, फिर उसकी मोल्डिंग की और जलाया पकाया।
इसे किल्न या क्लैम्प बर्निंग में किया, उसके अंतर के बारे में हमने जाना। brick के टेस्ट किए, brick के कौन कौन से टेस्ट होते हैं, वाटर एब्जॉर्प्शन का टेस्ट होता है, उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ का टेस्ट होता है, और साउंडनेस टेस्ट हो गया, लंबाई का टेस्ट हो गया, ऊंचाई का, और एफ्लोरेंसेस का टेस्ट हो गया। इस तरीके के brick के टेस्ट के बारे में हमने जाना। और brick के आकार कौन कौन से आकार होते हैं brick के, उसके बारे में हमने जाना। इस प्रशिक्षण में मैंने जितना भी मटेरियल लिया है वो बीसी पुनमिया बिल्डिंग मटेरियल और draftsman civil की बुक निमी के द्वारा और कुछ आईएस कोड के द्वारा लिया है। उम्मीद है आज का प्रशिक्षण आपको समझ में आया होगा। आशा करते हैं आपके उज्जवल भविष्य की। मिलेंगे आपसे फिर एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।